और ग्लेन मैक्सवेल कैप्टन काम किए। तो जब आरसीबी और सीएसके के बीच में जब मैच हुआ था, सूर्य कुमार यादव सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, वहां संतावन और इकसठ मीटर का होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद साथियों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं बेंगलोर वर्सेस चेन्नई में आईपीएल का पहला मैच खेला जाएगा, जिसका मैच आपको बहुत दिन से इंतजार था, लेकिन अब आपका इंतजार का घड़ी खत्म हो गया। आज मैं आपको बताने वाला हूं बेंगलोर वर्सेस चेन्नई में pitch report क्या हो सकता है और मैं आपको इसका बेस्ट प्रेडिक्शन दूंगा जो आप ड्रीम इलेवन पहले मैच में जीत सकते हैं। सबसे पहले आप मेरी विनिंग प्रूफ देख सकते हैं कि कैसे मैं ग्रैंड लीग फाइट करता हूं और कैसे मैं ग्रैंड लीग जीतता हूं। सबसे पहले आप मेरी विनिंग प्रूफ देख सकते हैं और वर्ल्ड कप का भी मैंने देख सकते हैं एक ग्रैंड लीग फाइट किया है और इस तरह से मैं हर एक ग्रैंड लीग जीतता हूं। लेकिन इस पिच में अगर आप ड्रीम इलेवन चेंजर होना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने pitch report पर अच्छी तरह से ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि pitch report पर ही आपका ड्रीम टीम इलेवन जो प्लेयर होते हैं उसी के टाइम पर आपको ड्रीम टीम बनता है। सबसे पहले अगर बात करूं तो वेन्यू में एम ए चिदम्बरम जो आपको स्टेडियम चेन्नई में खेला जाएगा। अगर पहले मैच की बात करें तो डेट आपका बाईस मार्च को होने वाला है, फर्स्ट मैच होने वाला है। और टाइम की बात करें तो आठ बजे होने वाला है, क्योंकि अगला जो मैच होगा, जो दूसरा मैच होगा वो साढ़े सात बजे खेला जाएगा, क्योंकि पहला मैच है तो थोड़ा सा आपको प्रोग्राम देखने को मिलेगा और इसी वजह से आधे घंटे की लेट से वजह से आपको आठ बजे इस मैच को देखने को मिलेगा। अब चलिए यहां पर देखा जाए तो एम ए चिदम्बरम स्टेडियम का जो पिच होने वाला है, बल्लेबाजों को सपोर्ट मिलेगा या आपको गेंदबाजों को सपोर्ट मिलेगा, लेकिन मिलेगा तो किसको मिलेगा। सबसे पहले अगर बात करूं तो सीएसके अभी बीस मैचेस से विन करके आ रही है और बेंगलोर की बात करें तो इससे दस मैचेस विन किए, क्योंकि इन दोनों में अगर हेड टू हेड मैचेस देखा जाए तो सीएसके बीस मैचेस भी विन किए और आरसीबी सिर्फ दस मैचेस इसके विन करके आ रही है। अगर इस पिच में देखा जाए तो बैटिंग को सबसे ज्यादा सपोर्ट मिलता है। अगर बात करें तो फास्टर बॉलर इसमें अपने टीम में लेकर जाना है। टोटल विकेट बात करें तो इस स्टेडियम में चिदम्बरम में तो आठ सौ तैंतालीस विकेट गिरा है, जिसमें से फास्टर की बात करें तो पांच सौ नौ विकेट गिरा है और स्पिनर को देखा जाए तो तीन सौ तैंतीस विकेट लिया है। अब उससे ज्यादा इंपोर्टेंट होता है कि अगर एम ए चिदम्बरम का स्कोर रिकॉर्ड देखेंगे तो कितना हाईएस्ट जा सकता है, कि अगर इसमें बात करें तो टोटल टोटल मैच देखा जाए तो पचहत्तर खेला गया है। अगर फर्स्ट इनिंग स्कोर देखा जाए तो एक सौ तिरसठ और सेकंड इनिंग में एक सौ पचहत्तर और हाईएस्ट स्कोर बात करें तो दो सौ छब्बीस पर छह विकेट गया है, जो राजस्थान रॉयल्स और सीएसके के बीच में सबसे हाईएस्ट स्कोर गया था। अब बात करें लोवेस्ट की तो सत्तर पर दस विकेट गया है। अब उससे ज्यादा इंपोर्टेंट होता है कि अगर चिदम्बरम का स्टेडियम देखेंगे तो इसका डिस्टेंस कितना हो सकता है, तो अगर इसमें देखेंगे तो स्टेट साइड में आपको छिहत्तर मीटर होने वाला है, उसके बगल में छाछठ मीटर जहां सूर्य कुमार यादव सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं वहां संतावन और इकसठ मीटर का होने वाला है। अगर यहां पर बात करें शॉर्ट में तो आपको चौहत्तर मीटर का होने वाला है। आप साइड में देखेंगे तो सत्तर मीटर, उसके पीछे देखेंगे तो उनसठ मीटर का होने वाला है। इस तरह से आपका बाउंड्री होने वाला है, ज्यादा लंबा बाउंड्री नहीं है, अच्छे खासे इसमें बैटमैन अच्छा रन बनाने वाले हैं। अब चलिए उसके ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि इस पिच में किसको सबसे ज्यादा सपोर्ट मिलेगा, बल्लेबाजों को या आपको स्पिनर को या आपको फास्टर में। तो यहाँ की पिच काफी धीमी मानी जाती है जो गेंदबाजों को मदद प्रदान करती है। यहाँ पर स्पिनर गेंदबाजों को काफी ज्यादा मदद मिलता है। धीमी पिच है जिसे पावर प्ले से अंत तक स्पिन को यहाँ पर अच्छी मदद मिलती है और यहाँ ज्यादातर टीमें तीन स्पिनर गेंदबाजों के साथ यहां पर खेलती है। अब चलिए वह तीन स्पिनर कौन होगा आगे मैं आपको शेयर करने वाला हूं कि कौन सा ऐसा बैटर होगा जो आज अच्छे परफॉर्मेंस करके दिलाने वाला है। सबसे पहले अगर बात करें, अभी तक जिन भाइयों ने मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हो रखा है तो जल्दी से आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाएगा, क्योंकि इस बार आईपीएल में धमाल मचाना है। क्योंकि अगर देखा जाए, मैं आपको पहला दो हज़ार तेईस में जब मैच खेला गया था सीएसके और आरसीबी के बीच में, उस टीम को मैं आपको थोड़ा सा कंपेरिजन कर दूं तो देख सकते हैं ड्रीम टीम में शामिल थे तो दिनेश कार्तिक थे, उसके बाद डेविल कोनवे वाइस कैप्टन काम किए थे। अगर नीचे जाएंगे तो इसमें अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे और फाफ डु प्लेसिस अच्छे परफॉर्मेंस करके दिलाए थे। यहां पर देखेंगे एस प्रभु देसाई, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिलाए थे। लेकिन ऑलराउंडर की बात करें तो वानिंदु हसरंगा और मोइन अली और ग्लेन मैक्सवेल कैप्टन काम किए। तो जब आरसीबी और सीएसके के बीच में जब मैच हुआ था, अगर वही बॉलर की बात करें तो महेश पथिराना और तुषार देशपांडे ये भी अच्छे परफॉर्मेंस करके दिलाए थे। यहां पर अब दूसरा मैच देखेंगे तो जीटी और सीएसके के बीच में तो वृद्धिमान शाह, उसका शुभमन गिल वाइस कैप्टन और ऋतुराज गायकवाड़ कैप्टन के काम किए थे। इस तरह से आपका मैचेस होता है। अब यहां पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि अगर इसमें देखेंगे तो आपका जो रन कितना हो सकता है, तो अगर इसमें देखेंगे मोस्ट आरसीबी और सीएसके के बीच में कौन सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो अगर विराट कोहली की बात करें तो इन्होंने तीस मैचेस खेला हुआ है, नौ सौ नौ सौ पचासी रन, एवरेज स्कोर सैंतीस के अच्छे परफॉर्मेंस करके दिलाए। उसके बाद बात करें महेंद्र सिंह धोनी जो उनतीस मैचेस खेला हुआ है, सात सौ उनतालीस अच्छे परफॉर्मेंस करके दिलाए और इकतालीस के एवरेज से अच्छे परफॉर्मेंस करके दिलाते हैं, कम समय में अच्छे परफॉर्मेंस करके दिलाते हैं। सुरेश रैना की बात करें तो पच्चीस मैचों में छह सौ सोलह रन का अच्छा परफॉर्मेंस करके दिलाए। अब बात करता हूं कि आरसीबी और सीएसके के बीच में हाईएस्ट लो स्कोर कितना गया, तो अगर इसमें बात करें तो सीएसके जब मैच खेला था तो दो सौ छब्बीस रन बना था। वो आपको बात करें सीएसके इस मैच को चेस कर गया था, आठ रन से इस मैच को जीत गया था। बेंगलुरु के स्टेडियम में दो हज़ार तेईस में सबसे हाईएस्ट स्कोर गया था। अगर भाई सबसे लो स्कोर में तो बयासी पर आरसीबी इस मैच को भी जीत गया था चौबीस रन से, और बेंगलुरु में दो हज़ार तेरह में इस मैच को खेला गया था। अगर वही बात करें आरसीबी सबसे हाईएस्ट देखेंगे तो दो सौ अठारह पर सीएसके खिलाफ गया था और बेंगलुरु में दो हज़ार तेईस को इस मैच को खेला गया था। अगर वही बात करें आरसीबी सबसे लो स्कोर में तो सत्तर बना था और सीएसके इस मैच को जीत गया जीत गया था। चेन्नई इसी के स्टेडियम में चिदम्बरम के दो हज़ार उन्नीस में इस मैच को खेला गया था। अब चलिए अब बात करता हूं कि अगर इसमें देखा जाए कौन सबसे अधिक विकेट लिया सीएसके और आरसीबी के बीच में, तो रविंद्र जडेजा उन्नीस मैचेस खेला है और अट्ठारह मैच अट्ठारह विकेट लिया है। और अब डबल बराबर की बात करें सत्रह मैचेस सत्रह विकेट लिया है। इस तरह से आपका परफॉर्मेंस होता है। लेकिन अगर इसमें बात करें कि आरसीबी का प्लेइंग क्या हो सकता है, कौन सा ऐसा बैटर होगा जो आज अच्छे परफॉर्मेंस करेगा, या फादू फ्लेसिस या विराट कोहली या Rajat Patidar, Glenn Maxwell, Cameron Green, Dinesh Karthik. अगर वही बात करें आ, उसके बाद टॉम करन, उसके बाद आकाश देश सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट, करण शर्मा, उसके बाद मोहम्मद सिराज और उसके बाद विजय कुमार और उसके बाद महिपाल लोमरे। ये आपका आरसीबी का बेस्ट प्लेइंग नंबर होने वाला है। अगर वही बात करें सीएसके का तो इसमें ऋतुराज गायकवाड़ और डेवल कॉनवे और अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे, उसके बाद बात करें तो डेरी मिचेल, ये भी रविंद्र जडेजा और एम एस धोनी और शार्दुल ठाकुर अब सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट होता है। बॉलर में बात करें तो दीपक चहर, महेश पतिराना, महेश तीक्षणा, उसके बाद समीर सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट। ये आपको इंपैक्ट के प्लेयर रूप में देखने को मिला, क्योंकि आईपीएल में अब आपको इंपैक्ट प्लेयर भी देखने को मिलेगा, इतना सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट होता है। अगर दोस्तों इसमें कोई भी चेंजेस होता है, मान लीजिए अगर कोई प्लेयर नहीं खेलता है, अगर उसके बारे में आपको रिकॉर्ड नहीं पता है, तो सबसे पहले आपको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डालूंगा, वहां पर सबसे अच्छा परफॉर्मेंस, सबसे यूनिक टीम मिलेगा। Thanks for watching.